अब एक काम करते हैं, कुछ पॉलिटिकल बातें हो जाएं लेकिन मार्केट के कनेक्शन के साथ। राहुल गांधी और उनकी राजनीति की बातें अक्सर होती हैं, लेकिन राहुल गांधी का सरोकार सिर्फ देश की राजनीति से नहीं है। राहुल गांधी ने स्टॉक मार्केट में भी अच्छा खासा निवेश किया हुआ है। उनका पोर्टफोलियो कैसा है, कौन-कौन से शेयर्स पसंद है और उनके रिटर्न्स कैसे रहे हैं, एक बार यतिन से जान लेते हैं। यतिन बताइए।
तो वायनाड से जब एफिडेविट भरा है राहुल गांधी जी ने, तो एफिडेविट के बेसिस पे जो डेटा हमारे हाथ लगा है उससे एक बात क्लियरली पता चलती है कि राहुल तो इस पूरे मार्केट की रैली को मिस कर गए। क्यों मिस कर गए? क्योंकि राहुल गांधी के जो पोर्टफोलियो है उसके अंदर बहुत सारे डिफेंसिव स्टॉक्स उन्हें भर के रखे हैं। अगर हम पोर्टफोलियो का प्रदर्शन देखें पिछले एक साल का और अज्यूमिंग के सारे के सारे स्टॉक्स उन्होंने एक साल के लिए होल्ड किए थे, 28% का रिटर्न पोर्टफोलियो ने जनरेट किया है हमारे कैलकुलेशंस के हिसाब से। और इसी पीरियड में निफ्टी का 30% का रिटर्न था और mid and small cap index में 65 से 80% का रिटर्न आपको आता हुआ दिखाई पड़ा है। ऑब्वियसली पचहत्तरवीं सदी जो इनका निवेश है राहुल गांधी जी का, वो निफ्टी 50 स्टॉक्स में है बाय वैल्यू, और 11 निफ्टी की बेहतरीन कंपनियों का पोर्टफोलियो राहुल गांधी जी ने बनाया है। ऑब्वियसली दूसरे भी इसके अंदर शेयर्स हैं, लेकिन अगर हम 2024 की बात करें पिछले 3-4 महीनों की, तो रिटर्न पोर्टफोलियो का माइनस टू परसेंट रहा है। देखते देखते कौन से हैं 10 स्टॉक्स राहुल गांधी के और इनके क्या स्टॉक इन्वेस्टमेंट्स है। लगभग 4.5 करोड़ का पोर्टफोलियो है और लगभग 4 करोड़ रुपए के म्यूचुअल फंड्स हैं उनके पास, तो कुल निवेश लगभग 8.25 करोड़ रुपए के आसपास है। टॉप 10 होल्डिंग्स की बात करें तो बहुत सारी एफएमसीजी कंपनीज आपको दिखेंगी। पिडिलाइट, एशियन पेंट्स, नेस्ले जैसे काउंटर्स में राहुल गांधी का अच्छा खासा निवेश है। इसके अलावा HUL, ICICI bank, Divi's lab, Supraj engineering जैसे काउंटर्स में भी राहुल गांधी ने निवेश किया है। ऑब्वियसली अगर हम बात करें अदानी और अंबानी की, क्योंकि इसके बारे में राहुल गांधी जी बहुत चर्चा करते हैं, तो कोई भी रिलायंस ग्रुप की कंपनी के शेयर्स इनके पास नहीं है, अदानी ग्रुप की कंपनी के शेयर्स इनके पास नहीं है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात पूरे के पूरे पोर्टफोलियो में यह है, एक भी पीएसयू स्टॉक्स राहुल गांधी ओन नहीं करते हैं। दूसरे चीजों की बात करते हैं, बैंक बैलेंस है लगभग सवा छब्बीस लाख रुपए का, और पीपीएफ और जो पोस्टल सेविंग्स डिपॉजिट्स हैं या इनके पास लगभग लिक्विड में साढ़े इकसठ लाख रुपए पड़े हुए हैं।
ओके।